alsi ke laddu खाने में जितने ज़्यादा टेस्टी होते हैं, बनाने में उतने ही आसान होते हैं। alsi यानी कि फ्लैक्स सीड्स एक सुपर ग्रेन है, जिसके कि बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, जैसे कि कमर दर्द और स्ट्रेंथ के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें काफ़ी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और फाइबर होता है। आप इस लड्डू को सुबह शाम जब आपका मन करे तब आप इसे खा सकते हैं। टेस्ट के साथ साथ ये काफ़ी हेल्दी, टेस्टी और बहुत ही गुणकारी लड्डू है।
तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हर रोज़ मुझे मोटिवेट करता है ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी आपके साथ शेयर करने के लिए। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो इस लड्डू को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए alsi यानी कि फ्लैक्स सीड्स। बहुत जगह पर इसे तीसी के नाम से भी जाना जाता है। मैं यहाँ पे इस लड्डू को आधा किलो alsi से बना रही हूँ। आप इस लड्डू को जितनी भी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं आप alsi उसके हिसाब से लें। सारी alsi को अब हम डालेंगे कढ़ाई में और इसे अच्छे से भून लेंगे। alsi को हमें तब तक भूनना है जब तक ये अच्छी तरीके से चिटकने ना लगे। और जैसे जैसे आप इस alsi को भूनते जाएंगे वैसे वैसे इसका कलर डार्क होता जाएगा और थोड़ी देर में ये भूनकर बिल्कुल तैयार हो जाती है। तो alsi को हमने अच्छी तरीके से भून लिया है, तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। हल्का सा हम इसे फैला देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। इसके बाद हम उसी कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच देसी घी। तो यहाँ पे है मेरे पास 200 ग्राम मखाना, जिसे हम इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। मखाने को भी यहाँ पे आपको अच्छी तरीके से भून लेना है ताकि मखाने में भी हल्का सा क्रंचीपन आ जाए। तो ये लीजिए हमारा मखाना भी भून चुका है, तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे भी थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद हम इस घी में डालेंगे आधा कप बादाम यानी कि 100 ग्राम, और बादाम को भी एकदम सुनहरा होने तक भून लेंगे। इस तरीके से अगर आप ड्राई फ्रूट्स भूनकर किसी भी रेसिपी में डालेंगे तो जो उस रेसिपी का स्वाद है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो थोड़ी देर चलाने के बाद बादाम भी हमारा अच्छे तरीके से भून चुका है, तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और उसी कढ़ाई में हम डालेंगे 50 ग्राम किशमिश और इसे भी अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो किशमिश को भूनने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता, थोड़ी देर चलाने के बाद ये अच्छे से फूल जाते हैं। वापस उसी कढ़ाई का इस्तेमाल करेंगे और इसमें हम डालेंगे करीब 100 ग्राम नारियल का बुरादा। यहाँ पे आपको नारियल के बुरादे को भूनने के लिए घी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जितनी अच्छी तरीके से आप सारी चीज़ों को भून कर तैयार करेंगे, आप उतने ही लंबे समय तक इस लड्डू को स्टोर करके रख सकते हैं। यानी कि आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर पूरी सर्दी आप इसे खा सकते हैं। तो ये लीजिए बुरादा भी अच्छी तरीके से भून चुका है, उसका कलर भी बिल्कुल गोल्डन हो चुका है और काफ़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे।
उसी कढ़ाई में अब हम डालेंगे दो चम्मच घी। घी को हल्का सा गर्म होने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। अगर आप इस लड्डू को और भी ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप गेहूं के आटे की जगह पे रागी या फिर नाचनी का भी आटा ले सकते हैं। आटे को चलाते हुए इसे भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। तो आटा हमारा अच्छी तरीके से भून चुका है, इसे भी हम प्लेट में निकालेंगे। उसी कढ़ाई में अब हम डालेंगे दो चम्मच देसी घी और और घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। घी गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे 50 ग्राम गोंद। गोंद को यहाँ पे मैंने भूनने से पहले इस तरीके से बारीक पीस लिया है। यहाँ पे गोंद भूनने के लिए बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, जैसे आप इसे घी में डालेंगे ये तुरंत भून कर तैयार हो जाता है। एक बार घी में डालने के बाद ये चिपकता ज़रूर है, लेकिन जैसे जैसे ये फूलता जाता है वैसे वैसे बिल्कुल ड्राई होता जाता है। तो सारी चीज़ों को हमने यहाँ पे भून कर तैयार कर लिया है और जो हमने यहाँ पे मखानों को भून कर रखा था उसे हम इस तरीके से क्रश कर लेंगे। और अगर आप ये चॉपर ख़रीदना चाहते हैं तो मैं अपने वीडियो के नीचे लिंक दे दूँगी, आप उस लिंक पर जाकर इस चॉपर को ख़रीद सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी बारीक पीस सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे इस लड्डू में मखानों के बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़े नहीं चाहिए, तो इसलिए मैं इसे क्रश कर रही हूँ। और जितनी चीज़ें मैंने इस लड्डू में डाली हैं, अगर आपको कोई भी चीज़ नहीं मिल रही है तो आप मेरे दिए हुए वीडियो के नीचे लिंक पर जाकर इसे परचेस कर सकते हैं। आपको मेरे वीडियो के नीचे दिए हुए लिंक पर सारी चीज़ें बड़ी आसानी से मिल जाएंगी। और साथ ही में जो हमने बादाम और किशमिश को भूना था उसे भी हम इस तरीके से बारीक बारीक काट कर इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ों को मिक्स करके इसे बनाना है तो नारियल की बुरादे को भी हम इस थाली के अंदर डाल देंगे। और साथ ही जो हमने alsi पीसी थी वो भी अच्छी तरीके से ठंडी हो चुकी है, तो मिक्सी का ढक्कन लगा देंगे और इसे दरदरा पीस कर तैयार कर लेंगे, क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि हमने alsi को कितना दरदरा पीस कर तैयार किया हुआ है। तो सारी alsi को उसी बर्तन में हम डाल देंगे। अब हम एक पैन में डालेंगे एक चम्मच घी, क्योंकि ये लड्डू हम सर्दियों के लिए बना रहे हैं तो इसमें एक चीज़ डालना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सौंठ यानी कि अदरक का पाउडर, जिसे हम अदरक को सुखाकर बनाते हैं। इस तरीके से चलाते हुए हम इसे घी में इसे भूनेंगे। सौंठ हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हमें सर्दियों में सर्दी, खांसी और बहुत सारी बीमारियों से हमें बचाता है। अब हमें यहाँ पे इस लड्डू को मीठा बनाना है। तो इस लड्डू को मीठा बनाने के लिए हम इसमें यहाँ पे चीनी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो इसे मीठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है देसी गुड़, और अगर आप इसे वजन से देखेंगे तो ये करीब आधा किलो के लगभग है, जिसे मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो गुड़ डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी पानी। आप यहाँ पे इस लड्डू को और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए देसी गुड़ या फिर देसी खांड का ही यूज़ करें।
यहाँ पे हमें इस चाशनी में कोई तार वगैरह नहीं बनानी है। जैसे ही चाशनी हल्की सी चिपचिपी होने लगेगी तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। पहले आप चाशनी को हल्का सा ठंडा कर लें, उसके बाद आप उस मिक्स में इसे डालें। अगर आपने इस तरीके से गरम-गरम चाशनी को मिक्स में डाल दिया तो जो आपका लड्डू है बहुत ही ज़्यादा कड़क बनेगा। चाशनी कम से कम 50% ठंडी हो जानी चाहिए। तो इस तरीके से आप छानते हुए इस चाशनी को इसके अंदर डालें और आप देख सकते हैं कि जो गुड़ में गंदगी थी वो छानने के बाद निकल चुकी है। तो यहाँ पे जो हमारे लड्डू का मिक्स है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, तो इसे अब हम हाथों से मिक्स करेंगे। मिक्स करने से पहले अब मैं इसमें डाल रही हूँ आठ से दस खजूर, जिसका बीज निकाल कर मैंने इसे इस तरीके से मसल लिया है। खजूर काफ़ी गर्म होता है और इसे सर्दियों में बहुत ज़्यादा खाया भी जाता है। तो इसे डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से इसी के अंदर मसल देंगे। इस तरीके से आप इस मिक्स को मुट्ठी में दबाकर देख लें। अगर चाशनी बराबर होगी तो ये लड्डू अच्छे से बंधेगा और अगर चाशनी कम होगी तो आप इसमें थोड़ी सी चाशनी और मिला सकते हैं। तो और भी अच्छे फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने से ये और भी ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। जो बच्चे इसे खाना पसंद नहीं करते वो भी इसे मांग मांग कर खाएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेस्टी और काफ़ी हेल्दी बनता है ये। और इस लड्डू के इतने सारे फ़ायदे होते हैं कि अगर आप इसे गिनने बैठेंगे तो आपके लिए पूरा दिन कम पड़ जाएगा। तो आप इस लड्डू को रोज़ एक खाकर बीमारी से बच सकते हैं। बच्चे हो या बड़े बुजुर्ग हो या जवान, इसे कोई भी खा सकता है। खाली प्रेग्नेंट लेडी खाने के पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और कितना टेस्टी हमारा लड्डू बनकर तैयार हुआ है। आप यहाँ पे लड्डू की साइज़ अपने मनपसंद का रख सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो। तो मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ा या बहुत ज़्यादा छोटा लड्डू नहीं बनाया है, बिल्कुल मीडियम साइज़ का लड्डू बनाकर तैयार किया है। और बाकी के एक एक करके हम सारे लड्डू को बनाकर तैयार कर लेंगे। इस लड्डू की खास बात यह है कि आप इसे एक बार बनाकर पूरे छः महीने तक खा सकते हैं। ये छः महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। आप इस लड्डू को सुबह शाम जब आपका मन करे तब आप इसे खा सकते हैं। टेस्ट के साथ साथ ये काफ़ी हेल्दी, टेस्टी और बहुत ही गुणकारी लड्डू है। तो इस तरीके से आप नई नई रेसिपी को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।